Hi amazing people, I wish कि आप सब बहुत खुश हैं, बहुत अच्छे हैं और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे स्वीडन के Job Seeker Visa के बारे में एंड स्वीडन में जॉब्स को लेकर एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है हमारे भारत के लोगों के लिए, जो आपको जानना ज़रूरी है। अगर आप स्वीडन में जॉब करने का सपना देखते हो, अगर आपको लगता है कि आप इंडिया में हो, आपको जॉब नहीं मिल पा रही है, जॉब जो भी जॉब आपके पास है उससे आप सेटिस्फाई नहीं हो, तो Job Seeker Visa स्वीडन का अप्लाई करके आप आ सकते हो एंड उससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलते हैं। एंड साथ में मैं आपको बताऊंगा जॉब्स को लेकर क्या गुड न्यूज़ है, जिसको जानकर आपको भी मोटिवेशन मिलेगा। एंड ये जो न्यूज़ है मैं आपको ऑनलाइन भी दिखाऊंगा ताकि उससे आपको रियलिटी पता चल जाएगी, ऐसा नहीं लगेगा कि मैं अपने आप से कुछ बता रहा हूँ आपको। तो ऑनलाइन में दिखाऊंगा मैं आपको इस रियलिटी को, ताकि उससे आपको और, और भी मोटिवेशन मिलेगा एंड आपका भी मन करेगा कि now you have to also come to Sweden. तो बस आप इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना, तभी आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। एंड हम भी स्वीडन में भेजते हैं हमारे इंडिया के लोगों को। हमने बहुत सारे इंडिया के हमारे जो क्लाइंट्स हैं उनको स्वीडन का Job Seeker Visa दिलाया है एंड वो अब स्वीडन में सेटल भी हो चुके हैं, लाइफ उस अपनी जॉब कर रहे हैं, ईजिली पैसा कमा के सेटल हैं। तो अगर आपको भी वीज़ा चाहिए स्वीडन का Job Seeker Visa गारंटी के साथ, तो आप हमें ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए double eight double zero one five nine four zero three पर। हम आपको ये वीज़ा दिलाएंगे एंड आपको हैप्पीली स्वीडन भेज देंगे। तो हमें कॉन्टैक्ट कीजिए एंड साथ में आप हमारा ये इंस्टाग्राम का अकाउंट जरूर देख लेना, Future Abroad 25। आप देख सकते हो कि हम भी स्वीडन में रहते हैं, हमने बहुत सारी वीडियोस एंड पिक्चर्स पोस्ट किए हैं स्वीडन की, तो उसको देखकर आपको काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा एंड अगर आपको यकीन हो जाएगा कि भाई अगर हम रहते हैं तो आपको भी स्वीडन में वीज़ा दिलाकर ईजिली बुला सकते हैं। तो हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कीजिए एंड अगर आप पहली बार हमारे चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, because हम स्वीडन को लेकर जो लेटेस्ट अपडेट है, जॉब्स को लेकर, स्टडी को लेकर सारी अपडेट आपके साथ वीडियो बनाकर शेयर करते रहते हैं, तो आपको उससे काफ़ी नॉलेज मिलती है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सुनाओ, आप टाइम वेस्ट नहीं करते और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So let's get started. सुनाओ, सबसे पहले मैं स्वीडन के Job Seeker Visa के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ ताकि उससे आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगी। तो आज के टाइम में क्या होता है कि बहुत सारी कंट्रीज़ होती हैं जो आपको पहले से बोलती है कि आप पहले जॉब लो, उसके बाद हम आपको वीज़ा देंगे। बट स्वीडन इतनी अच्छी कंट्री है कि वो बोलते हैं कि आपको हमारी कंट्री में आने के लिए, जॉब करने के लिए सबसे पहले आपको जॉब लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यानी कि आप हमारी कंट्री में स्वीडन का Job Seeker Visa अप्लाई करके सीधा आ सकते हो बिना किसी जॉब के। तो आप समझ सकते हो कि you can move to Sweden without job, without any job in hand, यानी कि कोई आप, कोई भी आपके पास जॉब नहीं है तो भी आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधा हमारी कंट्री में वीज़ा अप्लाई कीजिए, Job Seeker Visa, आप हमारी कंट्री में आइए, उसके बाद जॉब ढूंढकर यहाँ पर लाइफ टाइम के लिए सेटल हो जाइए। एंड जब आपको जॉब मिल जाती है तो आपको वापस इंडिया आने की ज़रूरत नहीं है, आप स्वीडन में रहकर ही अपना जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको बनवा सकते हो, अपना जो वीज़ा मिला है आप उसको रेजिडेंस परमिट में कन्वर्ट करा सकते हो। तो कितनी अच्छी बात है कि अगर आप स्वीडन में आओगे तो आपको ये वीज़ा मिलेगा, आप स्वीडन में आ सकते हो, आपको कोई जॉब की ज़रूरत नहीं है। जब आपको जॉब मिल जाएगी तो आपको वापस इंडिया आने की ज़रूरत नहीं है, आप स्वीडन में ही अपना सारा कुछ सेटल कर सकते हो एंड उसके बाद लाइफ टाइम के लिए सेट होकर अपनी फैमिली को भी बुला सकते हो।
तो ये बहुत अच्छी बात है स्वीडन के Job Seeker Visa को लेकर, जो आपको जानना ज़रूरी है। That's why I told you कि भाई आप टाइम वेस्ट मत कीजिए, ज़्यादा कन्फ्यूजन में मत रहिए, इस वीज़ा को अप्लाई करके जल्दी से जल्दी आइए ताकि आप अपने जो, जो टाइम है उसको बचा सकें एंड पैसा कमा के अपनी लाइफ को सेटल कर सकें। तो इन सब अच्छी बातों का आपको ध्यान रखना है। सो, अब बात करते हैं जो गुड न्यूज़ में बता रहा था जॉब्स को लेकर। तो स्वीडन की सरकार ने रिसेंटली ये अनाउंस किया है कि आज के टाइम में स्वीडन फॉरेन वर्कर्स के लिए बहुत ज़्यादा कह सकते हो कि, अ, रिक्वेस्ट कर रही है फॉरेन वर्कर्स से कि आप हमारी कंट्री में आइए, जॉब कीजिए, बिकॉज स्वीडन की सरकार को सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये हो गया है कि इनके पास काम करने के लिए लोग नहीं हैं, तो इनकी जो कंपनीज़ हैं वहाँ पर शॉर्टेज हो गई लेबर्स की, उनका काम रुका हुआ है एंड बहुत सारी जॉब्स खाली पड़ी हुई हैं। ये मैं खुद नहीं बोल रहा, स्वीडन की सरकार आपको बता रही है खुद से कि हमारे पास बहुत सारी जॉब्स खाली पड़ी है। तो जितने भी फॉरेन वर्कर्स हैं, अगर आपको जॉब चाहिए तो आप प्लीज़ हमारी कंट्री में आइए। अपनी कंट्री में अगर आप जॉब कर रहे हो तो आप उसको छोड़कर भी आ सकते हो, क्योंकि हम आपको अच्छी सैलरी भी देंगे। तो कह सकते हो कि इन टोटलिटी स्वीडन आपको बुला रहा है, आपको अट्रैक्ट कर रहा है, आपको लालच दे रहा है, आपको समझा रहा है कि हमें आपकी ज़रूरत है। अगर आप हमारी कंट्री में आओगे तो हम आपको अच्छी लाइफ देंगे, अच्छा पैसा देंगे, आपकी फैमिली को भी यहाँ पे बुला सकते हो। तो बहुत सारी चीज़ों में आपकी स्वीडन मदद कर सकता है। तो ये जो जॉब के लिए जो गुड न्यूज़ मैंने आपको बताई है कि बहुत सारी जॉब्स हैं वो आपको बुला रहे हैं, तो अब मैं क्या करता हूँ, यही गुड न्यूज़ मैं आपको ऑनलाइन दिखाता हूँ ताकि उसके बाद आपको पूरा यकीन हो जाएगा कि वाकई में ही स्वीडन में बहुत ज़्यादा आपकी ज़रूरत है। बिकॉज उसको न्यूज़ को पढ़ने के बाद आपका वाकई में मोटिवेशन मिलेगा, इंस्पिरेशन मिलेगी कि आपको इंडिया में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, आपको स्वीडन में आना ही चाहिए। So now let me show you this good news job seeker visa news online. So now आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर ये शेंगन वीज़ा न्यूज़, ये बहुत ही रिलायबल न्यूज़ एजेंसी है, उन्होंने यहाँ पे ब्रेकिंग न्यूज़ दी है स्वीडन में Job Seeker Visa को लेकर, जॉब्स को लेकर, उसको पढ़ लेते हैं। आगे लिखा हुआ है Sweden wants to attract more foreign doctoral students and researchers, यानी कि स्वीडन अट्रैक्ट कर रही है इस टाइम जो फॉरेन के जो स्टूडेंट्स होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं, उनको स्वीडन में बुलाने के लिए Job Seeker Visa के थ्रू। और यहाँ पे लिखा हुआ है 11 अप्रैल 2024, यानी कि लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। आगे इन्होंने यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन किया, उसको पढ़ लेते हैं। The government actively seeks to attract more students and researchers in order to improve innovation and meet skills demand, यानी कि जो स्वीडन की जो सरकार है वो अट्रैक्ट कर रही है जो स्टूडेंट्स है ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्चर्स, ताकि वो स्वीडन में आए और उनका जो इनोवेशन है वो इम्प्रूव हो और जो स्किल्स है उसकी जो डिमांड है जो स्वीडन में वो पूरी की जा सके। आगे लिखा हुआ है simultaneously Sweden can ensure that study residence permits are serving their purpose and not and are not being misused, यानी कि बहुत बार क्या होता है कि बहुत सारे लोग आते हैं, अ, स्वीडन के अंदर तो वो मिसयूज़ भी करते हैं, तो वो चाहते हैं कि ये कोई मिसयूज़ ना हो स्वीडन के Job Seeker Visa का, ताकि सारी चीज़ें अच्छे से रहें। आगे लिखा हुआ है the number of doctoral students in Sweden dropped by 5.14% और almost 1000 fewer students in the last decade. कहने का मतलब यह है कि इन्होंने जो एस्टिमेशन किया है वो डॉक्टरल स्टूडेंट्स को लेकर काफ़ी ड्रॉप हुआ, तो ये चाहते हैं कि अब ऐसा ना हो, स्वीडन में और लोग आएँ ताकि स्वीडन की जो जॉब्स खाली है उनको फिल किया जा सके।
आगे लिखा हुआ है the Swedish government has tasked an investigator to propose measures that would make the country more attractive to foreign doctoral students and researchers as well as measures that aim to retain them retain them. So कहने का मतलब यह है कि स्वीडिश स्वीडन की जो सरकार है उन्होंने एक टीम बनाई है जो ये पूरा का पूरा असेस करेंगे कि क्या रीज़न है कि जो लोग हैं कम संख्या में आ रहे हैं एंड और ज़्यादा कैसे अट्रैक्ट किया जाए ताकि उनको यहाँ पर रखा भी जाए, ताकि वो स्वीडन को छोड़कर ना जाएं, ताकि जो भी जॉब्स यहाँ पे खाली पड़ी हैं उनको फिल किया जा सके एंड ताकि इकॉनमी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो। आगे लिखा हुआ है जो इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, Government aims at improving conditions for attractive attracting talent to Sweden. यानी कि गवर्नमेंट जो स्वीडन की जो सरकार है वो चाहती है कि जो कंडीशंस हैं जो टफ है उसको आसान भी बनाया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो टैलेंटेड लोग हैं, फॉरेन वर्कर्स हैं, उनको स्वीडन में बुलाया जा सके। आगे लिखा हुआ है Maria Malmer the migration minister pointed out that the international collaborations are vital for Sweden to maintain its reputation as an innovation nation. यानी कि जो मारिया मालमर है, जो इनकी माइग्रेशन की जो मिनिस्टर है, उन्होंने कहा है कि इस टाइम ज़रूरत है कि जितने भी इंटरनेशनल जो वर्कर्स हैं उनके साथ कह सकते हो कि उनको अट्रैक्ट किया जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्वीडन की जो एक एक जो इमेज बनी है उसको इनोवेशन कंट्री बनाने की। आगे लिखा हुआ है one way how Sweden can reach such goals include setting up the best conditions for foreign doctoral students and researchers to work in the country. यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि जितने भी स्टूडेंट्स आ रहे हैं, जितने भी वर्कर्स हैं, टैलेंटेड वर्कर्स हैं, वो स्वीडन में आ सके, उनको अट्रैक्ट किया जाए, उनको कंडीशन अच्छी बनाई जाए ताकि वो यहाँ पर रह सकें एंड उसके बाद स्वीडन को इससे बेनिफिट हो सके। आगे लिखा हुआ है on the other hand the Swedish education minister Mats Persson noted that foreign students who have graduated from Swedish universities can become an important resource for meeting skills demands that are needed in the country. In this way, the authorities ensure that study residence permits are not being misused. कहने का मतलब यह है कि जो यहाँ की एजुकेशन मिनिस्टर है उन्होंने ये जोर देकर कहा है कि जितने भी स्टूडेंट्स, फॉरेन स्टूडेंट्स आते हैं पढ़ाई करने के लिए, वो भी कहीं ना कहीं हमारे लिए एक बहुत बड़ी रिसोर्स हैं, बहुत बड़े इंपॉर्टेंट वर्कर्स हैं, ताकि उनका जो टैलेंट है वो यूज़ किया जा सके। बिकॉज़ अगर आपने स्वीडन में पढ़ाई की है तो आपको स्वीडन का कल्चर समझ में आ जाता है, एजुकेशन के बारे में पता चलता है, तो आसान रहता है स्वीडन सरकार के लिए आपको जॉब देना, आपको रिटेन करना। तो आई थिंक मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको सारी ये चीज़ें दिखा दी हैं जो अभी ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना कि इस टाइम बहुत ज़्यादा डिमांड है फॉरेन वर्कर्स की, तो आप सबको आना चाहिए and job seeker visa apply करके आना चाहिए ताकि उससे आपकी आसानी से एंट्री हो जाए। तो इस पूरी गुड न्यूज़ का आपको ध्यान रखना है। सुनाओ, अब आपने खुद से अपनी आंखों से देख लिया, मैंने आपको पूरी की पूरी ये गुड न्यूज़ दिखा दी है, तो वो आपको यकीन करना पड़ेगा कि स्वीडन को आपकी ज़रूरत है, आपको आना चाहिए बिकॉज इनको लोग चाहिए। एंड सबसे बड़ी बात यह है कि इनके पास स्किल्ड और अनस्किल्ड दोनों टाइप की जॉब्स हैं, engineers, doctor, nurses, mechanics, plumber, जितनी भी फील्ड्स होती है सबके लिए जॉब इनके पास। तो सारे लोग अप्लाई कीजिए Job Seeker Visa and Sweden में आकर आप अपनी लाइफ को अच्छा कर सकते हो, सेटल हो सकते हो। तो टाइम वेस्ट मत कीजिए, अप्लाई कीजिए। एंड जैसे मैंने बताया कि हम भी आपको ये वीज़ा दिला सकते हैं बिकॉज हमने अपने क्लाइंट्स को दिलाया है।
एंड हम ही इंडिया के अंदर है जिन्होंने ये वीज़ा दिलाया है, तो हम आपको भी दिला सकते हैं स्वीडन का Job Seeker Visa. हमारी टीम को कॉन्टैक्ट कीजिए double eight double zero one five nine four zero three पर, हमारी टीम आपकी हेल्प करेगी एंड आपको स्वीडन का Job Seeker Visa दिला देगी। एंड इसके अलावा हम और भी वीज़ा अप्लाई करते हैं, जैसे स्टूडेंट वीज़ा हो गया, स्टडी में एडमिशन कराते हैं, स्पाउस वीज़ा दिलाते हैं, वर्क वीज़ा हो गया एंड इसके साथ टूरिस्ट वीज़ा हो गया, शेंगन वीज़ा हो गया, तो सारे वीज़ा हम स्वीडन के दिलाते हैं। तो कोई भी आपको वीज़ा चाहिए तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एंड प्लीज़ आप हमारा ये इंस्टाग्राम का अकाउंट ज़रूर देखना, Future Abroad 25, बिकॉज हम हमेशा बोलते हैं कि हम भी स्वीडन में रहते हैं, हमने बहुत सारी वीडियोस एंड पिक्चर्स पोस्ट की हुई हमारे इंस्टाग्राम पर, तो उनको आप देखोगे तो आपको यकीन होगा कि अगर ये रहते हैं स्वीडन में तो ऑब्वियसली हमको भी ये वीज़ा दिला देंगे। तो बस हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कीजिए एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करना, शेयर करना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसी यूज़फुल वीडियोस देखने को मिलती रहे। So thank you so much, आपके कीमती टाइम का best of luck and please हमेशा अपना ध्यान रखिए।